हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम IGNOU के Result के बारे में बात करने वाले हैं। दोस्तों, जून 2022 का Result अनाउंस हो चुका है, धीरे धीरे अपडेट हो रहा है, एक अपडेट हुआ है, दूसरा अपडेट हुआ है, ऐसा धीरे धीरे करके सारे सब्जेक्ट के आपके अपडेट हो जाएंगे। सभी स्टूडेंट्स को कॉन्ग्रेचुलेशन जिनका Result बहुत अच्छा आया है उन सभी को कॉन्ग्रेचुलेशन, और जिनका Result अच्छा नहीं भी आया है, किसी कारण से नंबर कम आए हैं, तो वो कोई दिक्कत नहीं है, उसके बारे में ही आज की इस वीडियो के अंदर में स्पेशली हम बात करेंगे कि वो क्या कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे भी हैं जो खुद मैंने ट्रेंड किए हैं, जिनको खुद मैंने पढ़ाया है, ठीक है, कुछ यूट्यूब के थ्रू जुड़े हुए हैं, ठीक है, तो उन स्टूडेंट्स के जो Exam अटेम्प्ट किया उन्होंने बहुत अच्छे से अटेम्प्ट किया, उन्होंने अपना बेस्ट दिया और ऑलमोस्ट उनके नंबर अच्छे आने चाहिए थे, पर Exam में नंबर अच्छे नहीं आए हैं, ठीक है, उनकी उम्मीद से भी बहुत कम आए हैं, ठीक है, तो ये चीज़ें हैं, तो उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे कि उन्हें क्या करना चाहिए, उनका नेक्स्ट स्टेप क्या होना चाहिए, ठीक है। तो सबसे मेन चीज़ क्या होता है कि Exam का Result निकलने के एक महीने बाद तक, मतलब एक महीने का पूरा टाइम है, आप रीचेकिंग के लिए जा सकते हो, रीवैल्यूएशन के लिए जा सकते हो, जिसमें क्या होता है आपको एक सर्टेन अमाउंट ऑफ फी पे करनी होगी, ठीक है, उसके बाद आपके आंसर शीट के जो टोटलिंग है उसको जोड़ा जाएगा, या फिर एक बार दोबारा से चेक किया जाएगा कि कहीं कुछ गलती तो नहीं हुई है, आपका गलत नंबर तो अपडेट नहीं हो गया है, तो उसको चेक किया जाएगा, ठीक है। अगर उसमें कुछ कमी रहेगी तो उसको अपडेट किया जाएगा आपके Result के ऊपर में, आपका दोबारा से आए जो आपका Result है वो अपडेट हो जाएगा। इसके अंदर में साथ में एक चीज़ और आता है कि Answerscript जो आप अगर मान लो जो आपने लिखा था, आंसर शीट जो लिखी थी आपकी, वो भी आप देख सकते हो पीडीएफ फॉर्म में, आपको वो भी मिल सकता है यहाँ पे, बट दोनों के लिए आपको एक पेमेंट करना पड़ेगा, जो अमाउंट फिक्स है उसको पेमेंट करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये चीज़ें होती है। तीसरा चीज़ यहाँ पे, दूसरा ऑप्शन यहाँ पे ये है कि अगर मान लो आप कॉन्फिडेंट नहीं हो कि यार मैंने शायद अच्छे से लिखा नहीं, ठीक है, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हो कि आप दोबारा से Exam दे सकते हो, जो नेक्स्ट सेशन आएगा उसमें डायरेक्टली Exam दे सकते हो। अभी दिसंबर 2022 के लिए Admission टी जो होता है ना, लास्ट एंड टर्म एग्जामिनेशन, उसका स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। तो अगर आपको लगते हो, आप लगते हो कि कॉन्फिडेंट नहीं है यार मैंने सही से किया नहीं, तो आप उसके लिए भी जा सकते हो, ठीक है। अभी एक स्टार्ट है, Admission वो चल रहे हैं, एग्जामिनेशन फॉर्म भर सकते हो, सॉरी एग्जामिनेशन फॉर्म चल रहे हैं, एग्जामिनेशन फॉर्म भर सकते हो दिसंबर 2022 के लिए, और आपका जनवरी या दिसंबर के एंड तक में आपका Exam हो जाएगा, आप उसके लिए कर सकते हो। वापस से आते हैं अपने टॉपिक पे, अगर हमें रीचेकिंग करना है, रीवैल्यूएशन के लिए जाना है, तो हमें क्या करना पड़ेगा? दोस्तों सिंपल सी चीज़ें हैं, कुछ नहीं करना है, आपको अपने सिस्टम, लैपटॉप, फ़ोन जो भी चलाते हो वहाँ पे आना है, IGNOU सर्च करना है, IGNOU के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है। कुछ इस तरह का इंटरफेस होता है IGNOU के ऑफिशियल वेबसाइट का। यहाँ पे पहला देखोगे ऊपर में ही, तो यहाँ पे रजिस्टर ऑनलाइन करके टैब बना हुआ है, उसके अंदर में नीचे आओगे तो रीवैल्यूएशन का यहाँ पे दिख जाएगा आपको। जब उस पर क्लिक करोगे तो कुछ इस तरह का पेज यहाँ पे खुल के आ जाएगा, जो यहाँ पे रीवैल्यूएशन के लिए पूरा दिया हुआ है जून 2022 के लिए। ये कब एक्टिव होता है ये पेज? तो जैसे ही Result अनाउंस होता है उसके बाद नेक्स्ट डे से एक्टिव हो जाता है पेज, कि जो भी स्टूडेंट्स के नंबर कम है या फिर वो सेटिस्फाई नहीं है अपने नंबर से, वो अपने नंबर का रीचेक करवा सकते हैं, आंसर शीट को निकलवा सकते हैं, उसके लिए होता है, ठीक है। तो अब इसके अंदर में हमें करना क्या है, तो नॉर्मली देखो इन सब्जेक्ट्स के लिए जो एमसीक्यू बेस्ड होते हैं। यहाँ पे देख पाओगे ये जितने भी सब्जेक्ट रेड कलर से लिखे गए हैं ये सारे एमसीक्यू बेस्ड होते हैं, तो इनके आपको आंसर शीट नहीं निकल सकती है, इनके आप रिवैल्यूएशन नहीं करवा सकते हो, यहाँ पे बोला गया है। ठीक है, जो भी स्टूडेंट है उनका आईडी कार्ड लगता है, ईमेल आईडी, मतलब आपको अगर मान लो आंसर शीट चाहिए तो वो क्या करते हैं, स्कैन करके आपका आंसर शीट देते हैं। तो कैसे देंगे, तो कई बार तो होता है कुरियर कर देते हैं, आपको कुरियर आ जाता है घर पे, डोर डिलीवरी हो जाती है। दूसरी चीज़ ये होता है कि आप अपनी मेल आईडी दोगे, मेल आईडी पे ही ऑनलाइन वो फोटोकॉपी भेज देते हैं। ठीक है, स्कैन करके फोटो उसका पूरा भेज देंगे आपको, आप उसको चेक कर सकते हो कि कहाँ पर क्या लिखा था आपने, किस तरह था, पर उसके लिए भी आपको चार्जेस पे करने पड़ते हैं। और जैसे रीवैल्यूएशन है उसकी एक सर्टेन फ़ी है, उसको आपको पे करोगे तब होगा। और नॉर्मली देखो, अगर आपको कॉन्फिडेंट है कि हाँ मैंने बहुत अच्छा लिखा था और नंबर कम आया है, तभी आपको रीवैल्यूएशन के लिए जाना चाहिए, अदरवाइज नहीं जाना चाहिए, क्योंकि ये बहुत महंगा पड़ता है। दूसरी चीज़ यहाँ पे बात करें दोस्तों, तो यहाँ पे करना क्या है, तो नॉर्मली ये पेज खुल के आ जाएगा। पेज खुल के आने के बाद आपको सीधा यहाँ पे डिक्लेयर करो कि हाँ मैं देना चाहता हूँ, डिक्लेरेशन फॉर्म को सबमिट करो, I agree पे प्रोसीड करो। I agree पे प्रोसीड करने के बाद नीचे में दो ऑप्शन आ जाएंगे कि कौन कौन सा सेशन है आपका। यहाँ पे एक और आपको देखो नंबर यहाँ पे दिख जाएगा एक और स्टूडेंट का, जिसका एम एच आई जीरो नाइन के अंदर में फोर्टी वन नंबर है। और ये जो स्टूडेंट है ऑलमोस्ट ये कह सकते हो कि बेस्ट स्टूडेंट है मेरी, मेरे क्लास का। ठीक है, अब इसके 41 नंबर आए तो उसने बोला कि सर मेरे 41 कैसे हैं, ठीक है, मैं सबसे अच्छा लिख सकता हूँ, सबसे अच्छा मैंने किया है। एम एच नाइन के अंदर में तो स्पेशली मेरे ज़्यादा आने चाहिए थे। ठीक है, एम एच आई टेन का वो बोलता है कि चलो 57 है, मैं सेटिस्फाई हूँ। एम एच आई सिक्स का भी उसने बोला कि सेटिस्फाई हूँ, पर एम एच आई नाइन का उसने बोला सेटिस्फाई नहीं हूँ। तो उसने रीवैल्यूएशन के लिए गया, तो रीवैल्यूएशन के लिए जब उसने फॉर्म भरा तो ये इसका डिटेल आता है। जैसे एम एच आई नाइन उसने सेलेक्ट किया तो यहाँ पे तीन ऑप्शन आते हैं, आपको सिरी री सिरी ओनली रीवैल्यूएशन करवाना है, ठीक है, तो यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। अगर ये सिलेक्ट करते हो जो आपकी फ़ी है साढ़े सात सौ रुपये लगती है। ठीक है, अगर मान लो आप सिर्फ आंसर कॉपी निकलवाते हो तो आंसर कॉपी निकलवाने के आपकी जो फ़ी लगती है वो सौ रुपये लगती है, और अगर दोनों निकलवाते हो तो साढ़े आठ सौ रुपये लगेगी। ठीक है, यहाँ पे बैक आ चुका है, लॉगिन करना पड़ेगा दोबारा से, वापस से हम आते हैं अपनी इसके ऊपर में। तो यहाँ पे इस तरीके से आप कर सकते हो। दूसरा चीज़ ये है, देखो आप कॉन्फिडेंट नहीं हो कि यार मेरा शायद Exam अच्छे से नहीं हुआ था, मैंने अच्छे से लिख के नहीं आया, कहीं पे मेरे में ही कमी थी, आप ये अगर मान के चलते हो तो बेस्ट सजेशन ये रहेगा मेरी तरफ से कि आप दिसंबर जो Exam होने वाला है उसका एग्जामिनेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुका है, आप उसके लिए अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, सिंपली जाना है, आपको फॉर्म भरना है और दो सौ रुपये पर सब्जेक्ट आप दे सकते हो, जिस सब्जेक्ट में भी आपको नंबर कम आ रहे हैं उसमें आप कर सकते हो। यहाँ पे एक और स्टूडेंट का है, ठीक है, आपको मैं एक Result दिखा देता हूँ। ये स्टूडेंट है और बहुत अच्छा एक दोस्त की तरह भी है, Ma History कर रहा है। तो उसके तीन सब्जेक्ट के नंबर अभी अपडेट हुए हैं, देखोगे बीस दस, बाईस नौ और बाईस नौ को इसके अपडेट हुए हैं। दो सब्जेक्ट के अंदर में तीस और चौंतीस नंबर आए हुए हैं। एम एच आई नाइन के अंदर में चौंतीस नंबर है, एम एच आई टेन के अंदर में तीस नंबर है। और इसका जो बेस्ट, जो इसका कहेंगे ना स्ट्रेंथ है इसकी Ma History की, वो M H nine M H I ten ही है, क्योंकि एम एच आई नाइन के अंदर में वो इंडियन मूवमेंट पढ़ रहा है, ठीक है, भारतीय जो भी आंदोलन हुए उसके बारे में पढ़ रहा है और बहुत अच्छे से इसका पकड़ है उसके अंदर में। और एम एच आई टेन के अंदर में ये जो स्ट्रक्चर है, इंडियन स्ट्रक्चर, उसके बारे में पढ़ रहा है, संरचनाएं कैसी हैं, भारतीय संरचनाएं कैसी हैं, उसके बारे में पढ़ रहा है। तो बहुत मतलब मेरे स्टूडेंट स्पेशली मेरे खास हैं, तो उनके मैं बात कर रहा हूँ कि वो अगर इसमें अच्छे हैं सब्जेक्ट में, अगर मैं Exam कंडक्ट कर रहा हूँ या पिछले कई साल के क्वेश्चन पेपर उनसे करवाता हूँ तो वो बहुत अच्छे से कर सकते हैं, करते हैं, तो उनके नंबर कम आ रहे हैं, तो कहाँ पे गलती है, क्या है। अभी मैंने पीछे एक वीडियो भी देखा था यूट्यूब के ऊपर में, ठीक है, किसी सर के थ्रू डाला गया था, जिसके अंदर में बिना चेक किए ही नंबर अपडेट किया गया था IGNOU के अंदर में। और ये चीज़ें नॉर्मल हैं, आप खुद सोच सोच सकते हो कि ऑलमोस्ट तीस लाख से ज़्यादा स्टूडेंट्स IGNOU के अंदर में इनरोल करते हैं हर साल, ठीक है, ऑलमोस्ट तीस लाख स्टूडेंट्स हैं IGNOU के अंदर में, और Exam होता है पाँच से सात लाख एक स्टेट में Exam देते हैं और उसका दस बारह दिन के अंदर में ही Exam का Result आ जाता है। जबकि हम जब टेंथ में पढ़ते थे, ट्वेल्थ में पढ़ते थे, और एक बार में आठ से नौ लाख दस लाख Exam देते थे, दिल्ली के हो या कहीं और स्टेट्स के हों, और उसको उसका Result आने में ऑलमोस्ट दो से ढाई महीने लग जाते थे, और यहाँ पे दस दिन के अंदर में आपका Result आ जाता है। और जबकि जो इसका जो Exam है वो इतना बड़ा है, इतने लिखे जाते हैं, इतने पेज भरे जाते हैं, इतने सारे स्टूडेंट्स होते हैं, इतना टफ Exam होता है, इतना बड़ा Exam होता है, उसके भी फिर भी उस आठ दस दिन के अंदर में, मान लो पंद्रह दिन के अंदर में Exam का Result आ जाता है। तो ये चीज़ें तो कहीं ना कहीं तो गड़बड़ है ही है, ये चीज़ें आप कह सकते हो। सिंपली सजेशन मेरी तरफ से यही रहेगा, अगर आप रीचेकिंग के लिए जाते हो तो इस फॉर्म पे आना है, डायरेक्टली फॉर्म भरना है। रीचेकिंग का फ़ीस होता है साढ़े सात सौ रुपये लगता है, आप डायरेक्टली भर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होता। इसके अंदर में का ज़्यादा कुछ चाहिए नहीं होता है, एक आपको सिर्फ आईडी कार्ड जो आपका होगा उसकी फ़ोटो कॉपी, स्कैन कॉपी आप लगा सकते हो, ठीक है, उसके बाद आपका आ जाएगा। दूसरी चीज़ ये, अगर आप अप्लाई कर रहे हो तो उसमें सौ रुपये और ऐड करके रीवैल्यूएशन के साथ साथ में आंसर शीट का जो फ़ोटो कॉपी है वो भी मंगवाएं, जिससे क्या होता है कि जो गलती होने के चांसेस है वो ज़्यादा रह, नहीं रहती है। अगर कई बार क्या होता है कि बिना, हमारे मन में रहता है कि बिना चेक किए भी वो अपडेट कर देते होंगे शायद नंबर, हमने अप्लाई कर दिया, पैसा ले लिया, क्या पता उन्होंने चेक ही ना किया हो, ऐसे ही छोड़ दिया उन्होंने। तो उसके लिए आप आंसर शीट की अगर कॉपी मंगाते हो तो वो मजबूरी हो जाती है उनकी कि यार आंसर शीट जा रही है, हमारी कमियाँ क्या पता जा सकता है बाहर, ठीक है, हमारी कमियों के बारे में पता चल सकता है, तो वो चीज़ें वहाँ पे रहती हैं, ठीक है। और जैसे ये देखोगे ना, यहाँ पे जनरल इंस्ट्रक्शन दे रखा है, अगर उसको खोलते हो यहाँ पे तो एक पूरा पीडीएफ आ जाता है जिसके अंदर में बता रखा है कि कैसे कैसे क्या है। तो इसकी फ़ी साढ़े सात सौ रुपये होती है, ठीक है। और कब कर सकते हो, तो Exam निकलने के एक महीने तक का टाइम होता है, ठीक है। और पूरा और भी डिटेल यहाँ पे दे रखा है, तो कैसे कैसे करना है वो चीज़ें आप यहाँ पे बता बताया गया है कि किस तरीके से आप इसको कर सकते हो अप्लाई, ठीक है। तो इसको आप पढ़ सकते हो। IGNOU की वेबसाइट पे जाना है, कहीं फालतू का माथा नहीं मारना है कि कहाँ क्या करना है, कैसे करना है, मुझे नहीं आता, ठीक है, क्या है, मैं लड़का हूँ, मैं लड़की हूँ, ऐसा कुछ नहीं सोचना है फालतू का। डायरेक्टली IGNOU की वेबसाइट पे आना है और जो तरीका मैंने बताया उसके थ्रू आप इसको अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। और अगर कुछ भी डाउट है, कुछ भी प्रॉब्लम है, समझ में नहीं आ रहा है कि मुझे क्या करना है, कुछ और भी चीज़ें हैं, कुछ और भी प्रॉब्लम्स हैं, तो आप मुझसे डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर सकते हो, ठीक है। व्हाट्सएप ग्रुप का मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन के अंदर में, अगर आप कमेंट करोगे मैं लिंक डाल दूंगा आपके कमेंट पे, ठीक है। तो आप उसे Join करके ग्रुप मुझसे डायरेक्टली भी क्वेश्चन पूछ सकते हो। और एक और इंपॉर्टेंट चीज़ दोस्तों, अगर आप वीडियो को अभी तक देख रहे हो, इंपॉर्टेंट चीज़ एक और है आपके लिए।
इस वीडियो का लिंक अपने दोस्तों से जरूर शेयर करना, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं जिनका एम होता है कि मैं आगे ये करना चाहता हूँ, ठीक है। और रीवैल्यूएशन आपके पास पैसे हैं तो आप करवा सकते हो, क्योंकि साढ़े आठ सौ रुपये ऑलमोस्ट लग गए, ठीक है। अगर उसके चार सब्जेक्ट में नंबर कम है तो ऐसे कर करके नौ सौ रुपये के हिसाब से जोड़े तो बहुत ज़्यादा पैसा हो जाता है। उतना पैसा होता भी नहीं है लोगों के पास। नॉर्मल स्टूडेंट्स अगर मैं बात करूँ, एक बार में तो पॉसिबल ही नहीं होता अगर वो वर्क नहीं कर रहा है तो, ठीक है। तो आप अपने स्टूडेंट्स जो भी आपके दोस्त हैं उनके पास ये वीडियो ज़रूर शेयर करें। अगर उनको कॉन्फिडेंट है कि उन्होंने अच्छा लिखा था तभी वो रीवैल्यूएशन के लिए जाएं। अगर कॉन्फिडेंट नहीं है तो दोबारा Exam के लिए जाएं, क्योंकि दोबारा Exam देते हो तो सिर्फ दो सौ रुपये पर सब्जेक्ट लगेगा, पर रीवैल्यूएशन के लिए जाते हो तो रीवैल्यूएशन का साढ़े सात सौ और आंसर शीट निकलवाने का सौ रुपये, साढ़े आठ सौ रुपये ऑलमोस्ट लग जाएगा, ठीक है, एक सब्जेक्ट का। तो ये ज़रूर करें, वीडियो को शेयर ज़रूर करें, जितने भी आपके ग्रुप हैं, जितने भी आपके दोस्त हैं जो IGNOU से जुड़े हुए हैं, उनको, उनके तक ये वीडियो पहुंचाएं, जिससे वो भी अवेयर हो सके इसके बारे में। तो friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best. कोई भी डाउट हो कमेंट करके बेझिझक पूछें, आपके लिए ट्वेंटी फोर इंटू सेवन में हमेशा हूँ। Bye bye, take care, all the best.